प्रदान्वंत्री जी उचे शिक्षा में परवर्टनकारी सुधार राष्टे शिक्षानिती 2020 के परपेक्ष में राष्टे सम्मेलार में आज आपके स्वागत के लिए देश के कोने कोने से एक अजार से विश्व विद्यालेओं के खुलपति गार्ण, अध्यापक गार्ण 45,000 से भी अधिक महाविद्यालेओं, डिक्री कोलिजियों के पराचेदेगण और अध्यापक गार्ण और 1,500 से भी अधिक राष्ट्रिय महतों के संधानों के अध्यक्ष निदेशक और महानिदेशक गण सहित देश और विदेश के प्रमुक्षिक्षा विद्ध आज आपके सामने आपका हिर्दक की गैराईयों से अविनन्दन करने के लिए दूर दूर से जुड़े हैं कस्तुरी रंगन जी स्वेम और अपनी कमेटी के तमाम सदस्यों के साथ आज यहां पर उपस्तित हैं और इसले मैं कस्तूरी रंगन जी का भी हिर्दक की गैराईम से अविनदन कर रहा हूँ प्रदान मंती जी पद्मो भूशन कस्तूरी रंगन जी के अध्यक्षिता में जो ये एन एपी की कमेटी है ये पूरी दुनिया का सबसे बड़ा नवाचार के रूपे मुझे लगता है कि होगी जिसमें दो लाग से अधिक गाम समितियों के साथ एक अजार से अधिक विशो विद्याले तेटिस करोड चातर चातरों के अभिभावकों से परामर्स सारे अध्यापक गन्ड विशेशक्य गन्ड सभी एंजियो जनप्रतिनिदी गन्ड देश बर के सभी शिक्षा मंतियों से एक बार निबलके कई बार देश के मुखे मंतियों से तमाम समय समय पर संबाद और प्लिक डोमेंड में डालने के बाद सवत दो लाथ से भी अधिक जो सूजाव आई हैं उसके भ्यापक विसलेशन के बाद जो ये अमरित निकल करके प्रदान मंतिय जी ये हमारे सामने आया है मैं ये समझता हूँ कि जो आपके नए भारत के निर्मान का प्रदान मंतिय जी कि मेक इन इंडिया, डिजिटिल इंडिया, स्किल इंडिया, स्टार्ट अप और स्टेंड अप इस रास्ते से भी हो करके आपने जो एक और मंत्र सूत्र दिया कि सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास लेकर के इन उन नीती पर वो आपके बिजन पर प्रदान मंति जी ये जो नई शिक्षा नीती आई है वो यूनियस को के उस लक्ष को जो सतद विकास के लक्षों को प्राप्त करने का उसका लक्ष है उसको भी केंद्रित करती है उसको भी उस लक्ष को भी प्राप्त करने की इसमें चमता है प्रदान मंती जी आपने हमेशा का है कि ये 21 सदी ज्यान की सदी है और जो प्रदान मंती जी आपके नेतितों में मैं समझ सकता हूँ कि कितनी बार ये एक एक शब्द इस नए शिक्षा नीति का आपसे होकर के गुजरा है बार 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 आपका मारत दर्शन जो हमको मिला है और मैं समझ सकता हूँ कितनी संबेदन सीलता से प्रधार मंती जी आप कितने चिंतित थे इस नए शिक्षा नीत को लाने के लिए एक बार नी, दो बार नी, तीन बार नी, चार बार सहीत बार बार आपने हमारा मार्ग दर्शन किया, आपके मानावता के ब्यापक बिजन के साथ मानवी मूलियों के आधार पर समावेशी और सारभ भोमिकता लिए उतकरिष्ट ता और गुणवत्ता से ग्यान, विज्यान, अनुसंदान, प्रध्योगी की तथा नवचार के साथ उधारवादी और विश्व परतिस परदी रू हम आपको भरोसा दिलाने के लिए दूर-दूर से आपके साथ जुड़े हैं, मैं बहुत बिनम्रिता से आपको निवेदन करना चाहता हूँ, प्रधान मंति जी हमका मारा मार्ग दर्शन करें, आपके आशीर बात के हम अभिलासी हैं, प्रधान मंति जी नवस्तार, मंत्री मंडल में मेरे सयोगी, सिमान रमेश पोखरियाल निशंग जी, सिमान संजे धोत्रे जी, नेश्टनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्टिय स्विक्षा नीती में बहुत महत्वपूर्ण भूमी का निभाने वाले, देश के जाने वाने वैज्यानिक, डॉक्टर कस्तूरिय रंगन जी, और उनकी टीम, इस सम्मिलन में भाग ले रहे, वाइच चांसेलर्स, अन्य सभी सिक्षावित, सभी महानुभाव, आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन नेश्टनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्ट्रिय शिक्षानिती के संदर्प में, आज का ये इवेंट बहुत ही महत्वपून है, इस कॉंक्लेव से भारत के एजुकेशन वर्ल को, नेश्टनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्ट्रिय शिक्षानिती के विबिन पहलूँ के बारे में, विस्त्रुत जानकारी मिलेगी, जितनी जानकारी और जादा जानकारी, जादा स्पस्ट होगी, फिर उतनाही आसान इस राष्ट्रिय शिक्षानिती का इंप्लिमेंटेशन भी होगा, साथ्यों तीन-चार साल के व्यापक विचार विमर्ष के बाद, लाखों सुझाओं पर लंबे मन्थन के बाद, राष्ट्रिय शिक्षानिती को स्विकृत किया गया है, आज देश भर में इसकी व्यापक चर्चा हो रही है, अलग-अलग शेत्र के लोग, अलग-अलग विचार धाराओं के लोग, अपने व्यूज दे रहे हैं, राष्ट्रिय शिक्षानिती को रिव्यू कर रहे हैं, ये एक हेल्दी डिबेट है, ये जितनी ज़्यादा होगी, उतनाही लाब देश की शिक्षा व्यवस्था को मिलेगा, ये भी खुशी की बात है, कि राष्ट्रिय शिक्षानिती आने के बाद, देश के किसी भी खेत्र से, किसी भी वर्ग से, ये बात नहीं उठी, कि इसमें किसी तरह का बायस है, या किसी एक तरफा कोई जुकाव है, ये एक इंडिकेटर भी है, कि लोग बर्सों से, बर्सों से चली आ रही एजुकेशन सिस्टिम में, जो बडलाओं चाहते थे, वो उन्हें देखने को मिले हैं, वैसे, कुछ लोगों के मन में, ये सवानाना बहुत स्वाभाविक है, कि इतनो बड़ा रिफॉर्म कागेज पर तो कर दिया, लेकिन इसे जमीन पर कैसे उतारा जाएगा, यानि अब सबकी निगाएं इसके इंप्लीमेंटेशन की तरफ है, इस चैलेंज को देखते हुए, जवस्ताओं को बनाने में, जहां कहीं कुछ सुधार की आवशक्ता है, वो हमें सब को मिलकर के करना है, और करना ही है, आप सभी राष्ट्रिय सिक्षानिती के इंप्लीमेंटेशन में और उस काम में सीधे तोर पर जुड़े हैं, और इसलिए आप सबकी भूमिका बहुत जादा है, बहुत एहम है, जहां तक पोलिटिकल विल की बात है, मैं पूरी तरह कबिटेड हूँ, साथियों, हर देश अपनी सिक्षा व्यवस्था को, अपनी नेशनल वैल्यूस के साथ जोड़ते हुए, अपने नेशनल गोल्ड्स के अनुसार, रिफार्म्स करते हुए, आगे बढ़ता है। मक्सद ये होता है, कि देश का एजुकेशन सिस्टिम, अपनी वर्तमान और आने वाली पीडियों को, फ्यूचर रेडी रखें, फ्यूचर रेडी करें। भारत की नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्ट्रिय शिक्षानीती का आधार भी यही सोच है। राष्ट्रिय शिक्षानीती 21 सदी के भारत की, नए भारत की फाउंडेशन तयार करने वाली है। 21 सदी के भारत को, हमारी युवाओं, और हमारी युवाओं को जिस तरह की, एजुकेशन की जरुरत है, जैसी स्किल्स चाहिए, राष्ट्रिय शिक्षानीती पर इन बातों पर विशेश फोकस है। भारत को ताकत्वर बनाने के लिए, विकास की नई उचाई पर पहुँचाने के लिए, भारत के नागरिकों को और ससक्त करने के लिए, उन्हें जादा से जादा अवसरों के उप्युक्त मनाने के लिए, इस एजुकेशन पालिसी में खास जोड दिया गया है। जब भारत का स्टूडन्ट, चाहे वो नर्सरी में हो, या फिर कॉलेज में साइन्टिफिक तरीके से पढ़ेगा, तेजी से बदलते हुए समाएं, और तेजी से बदलती जरुरतों के हिसाब से पढ़ेगा, तो वो नेशन बिल्लिंग में कंस्ट्रक्टिव भूमी का निभा पाएगा। साथ क्यों, बीते अनेक वर्षों से हमारे एजुकेशन सिस्टिम में बड़े बडलाव नहीं हुए थे। परणाम यह हुआ कि हमारे समाज में क्यूरोसिटी और इमेजिनेशन की वैल्यूस को प्रमोट करने के बजाए बेड़ चाल को ही प्रोथसान मिलने लगा था। कभी डॉक्टर बनने के लिए होड लगी, कभी इंजिनियर बनाने की होड लगी, कभी वकील बनाने की होड लगी। इंट्रेस्ट, एबिलिटी और डिमांड की मैपिंग किये बिना खोड लगाने की प्रभुक्ति से एजुकेशन को बहार निकालना जरूरी था। हमारे स्टूडन्स में, हमारे युवाओं में, क्रिटिकल थिंकिंग और इनोवेटिव थिंकिंग विख्सित कैसे हो सकती हैं। जब तक हमारी सिक्षा में पैशन ना हो, फिलोसोफी अप एजुकेशन ना हो, परपज अप एजुकेशन ना हो। साथियों, आज गुरुवर रविंद्रनाथ ठाकूर की पुन्नितिती भी है, वो कहते थे, उच्चतम सिक्षा वो है, जो हमें सिर्प जानकारी नहीं देती, बल्कि हमारे जीवन को समस्त अस्तित्व के साथ सद्भाव में लाती है, निश्चित तोर पर राश्ट्रिय सिक्षा नीती का ब्रहत रक्ष इसी से जुड़ा है, इसके लिए टुकणों में सोचने के बजाए एक होलिस्टिक एप्रोच की ज़रुत थी, जिसको सामने रखने में राश्ट्रिय सिक्षा नीती सफल रही है, साथियों, आज जब राश्ट्रिय सिक्षा नीती मूर्तर रूप ले चुकी है, तो मैं उस समय और सवालों की भी चर्चा आप से करना चाहता हूँ, जो हमारे सामने शुरुवाती दिनों में आये थे, उस समय जो दो सबसे बड़े सवाल थे, वो यही थे, कि क्या हमारी शिक्षा व्यवस्ता, हमारे युवाओं को क्रियेटिव, कुरियोसिटी और कमिटमेंट ड्रिवन लाइब के लिए मोटिवेट करती हैं, आप लोग इस खेत्र में इतने वर्सों से हैं, आपने अपना जीवन शिक्षा के लिए खपा दिया है, समर्पित किया है, आप लोग इसका जवाब बहतर जानते हैं, साथियो, हमारे सामने दूसरा सवाल था, कि क्या हमारी सिक्षा व्यवस्ता हमारे युवाओं को एमपावर करती हैं, देश में एक एमपावर सोसाइटी के निर्माण में मदद करती हैं, आप सब इन सवालों से भी परिचित हैं और जवाबों से भी भली भाती परिचित हैं, साथियो, आज मुझे संतोष है कि भारत की नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्ट्रिय शिक्षा नीति को बनाते समय, इन सवालों पर गंबीरता से काम किया गया, साथियों, बदलकते समय के साथ एक नई विश्व विवस्ता, एक नए रंग रूप और विवस्ताओं में बड़लाओ, एक नई विश्व विवस्ता खड़ी हो रही है, एक नया ग्लोबल स्टांडर भी तै हो रहा है, इसके हिसाब से भारत का एजुकेशन सिस्टेम, खुद में बड़लाओ करें, ये भी किया जाना बहुत जरूरी था, स्कूल करिकुलम के 10 प्लस 2 स्ट्रक्शर से आगे बढ़कर अब, 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 केरुकुलम का स्ट्रक्शर देना, इसी दिशा में एक कदम है, हमें अपने स्टूडन्स को ग्लोबल सिटीजन भी बनाना है, और इसका भी धान रखना है, कि वे ग्लोबल सिटीजन तो बनें, लेकिन साथ साथ अपनी जड़ों से भी जुड़े रहें, जड़ से लेकर के जग तक, मनुष से मानवता तक, अतीत से आधुनिता तक, सभी बिंदुओं का समावेश करते हुए, इस राष्टिय स्विक्षानीति का स्वरूप तै किया गया है, साथियों, इस बात में कोल विवाद नहीं है, कि बच्चों के घर की बोली, और स्कूल में पढ़ाई की भाशा, एक ही होने से, बच्चों के सीखने की गती बहतर होती है, ये एक बहुत बड़ी वजह हैं, जिसकी वजह से, जहां तक संबव हो, फिप्ट क्लास तक, बच्चों को उनकी मात्रू भाशा में ही, पढ़ाने पर सहमती दी गई है, इस से, बच्चों को, और बच्चों की नीव, तो मजबुत होगी ही, उनकी आगे की पढ़ाई के लिए भी, उनका बेश और मजबुत होगा, साथियों, अभी तक जो हमारी सिक्षा विवस्ता है, उसमें, वाट टू थिंग, मैं बहुत जिम्मेवारी से बोल रहा हूं, वाट टू थिंग पर फोकस रहा है, जबकि इस सिक्षा निती में, हाउ टू थिंग, उस पर बल दिया जा रहा है, यह मैं इसलिए कह रहा हूं, कि आज जिस दौर में हम, और यह दौर ऐसा है, जहां इन्फरमेशन और कंटेंट की कोई कमी नहीं है, एक प्रकार से बाढ़ आई हुई है, हर प्रकार की जानकारी आपके मुबाइल फोन पर अविलेबल है, जरूरी यह है, कि कौन सी जानकारी हासिल करनी है, क्या पढ़ना है, इस बात को ध्यान में रखकर ही, राश्ट्रिय सिक्षा निती में प्रयास किया गया है, कि जो पढ़ाई के लिए लंबा चौड़ा सिलेबस होता है, धेर सारी किताबे होती हैं, उसकी अनिवारियता को कम किया जाए, अब कोशिश ये हैं, कि बच्चों को सीखने के लिए, इंक्वाईरी बेश, डिस्कवरी बेश, डिस्कसन बेश और एनालिसिज बेश तरीकों पर जोड़ दिया जाए, इससे बच्चों में सीखने की ललग बढ़ेगी, और उनके क्लास में उनका पार्टीशिपेशन भी बढ़ेगा, साथियों, हर विद्यार्थी को, स्टूडन को ये अवसर मिलना ही चाहिए, कि वो अपने पैशन को फॉलो करे, वो अपनी सुविधाव और जरूरत के हिसाब से, किसी डिग्री या कोई कोर्स को फॉलो कर सके, और अगर उसका मन करें, तो वो छोड़ भी सकें, अक्सर ऐसा होता है, कि कोई कोर्स करने के बाद, स्टूडन जब जॉब के लिए जाता है, तो उसे पता चलता है, कि जो उसने पढ़ा है, वो जॉब की रिक्वाइर्मेंट को पुरा नहीं करता, कई स्टूडन को अलग-अलग वजहों के से बीच में ही कोर्स छोड़ कर जॉब करनी पड़ती हैं, ऐसे सभी स्टूडन की जरुवता का ख्याल रखते विए, मल्टिपल एंट्री एक्जिट का ओप्षन दिया गया है, अब स्टूडन वापस अपने कोर्स से जूड़कर अपनी जॉब रिक्वाइर्मेंट के हिसाब से जादा इफेक्टिव तरीके से पढ़ाई कर सकता है, लर्न कर सकता है, इसका एक और एस्पेक्ट है, जब स्टूडन्स को ये भी स्वदंत्रता होगी, कि अगर वो कोई कोर्स बीच में छोड़कर, दूसरे कोर्स में प्रवेश लेना चाहें, तो वो कर सकते हैं, इसके लिए वो पहले कोर्स से एक निश्चित समय तक ब्रेक ले सकते हैं, और दूसरा कोर्स जॉइन कर सकते हैं, हाइर एजुकेशन को स्ट्रीम से मुक्त कर रहे हैं, मल्टिपल एंट्री और एग्जिट क्रेडिट बैंक के पीशे, यही एक बहुत लंबे दूर की सोच के साथ हम आगया आए हैं, हम उस एरा की तरफ बढ़ रहे हैं, जहां कोई व्यक्ति जीवन भर किसी एक प्रफेशन में ही नहीं टिका रहेगा, बडलाव निश्चित हैं मान के चलिए, और इसके लिए उसे निरंतर खुद को रिश्किल और अप्स्किल करते रहना ही होगा, नेश्टनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्ट्य शिक्षानिती में इसका भी बारी की से ध्धान रखा गया है, साथियों, किसी भी देश के विकास में एक बड़ी भूमी का रहती है, समाज के हर तपके की गरिमा, उसकी डिगनीटी, समाज का कोई व्यक्ति, कोई भी काम करता हो, कोई निम्न नहीं होता है, हमें ये सोचना चाहिए, कि भारत जैसे सांस्कृत से सम्रुद्ध रहे देश में, ये बुराई कहां से आई, उंच निच का भाव, मेहनत मद्धूरी करने वालों के प्रती हीन भाव, इस प्रकार की विकृती हमारे अंदर कैसे घर कर गई, इसकी एक बड़ी बज़र रही है, कि हमारी एजुकेशन का समाज के इस तब्के के साथ एक डिस्कनेक्ट रहा, जब गावों में जाएंगे, किसान को, समीकों को, मद्धूरों को काम करते देखेंगे, तब यह तो उनके बारे में जान पाएंगे, उन्हें समझ पाएंगे, वो कितना बड़ा योगदान कर रहे हैं, समाज की आवशक्ताओं की पूर्ति के लिए, वो कैसे अपना जीवन खपा रहे हैं, उनके स्रम का सन्मान करना, हमारी पीडी को, वर्तमान को, भावी पीडी को सिखना ही होगा, इसलिए राष्ट्रे शिक्षानिती में, स्टूडन्ट एजुकेशन और डिगिनिटी ओफ लेबर, उस पर भी बहुत ध्यान दिया गया है, साथियों, 21 सदी के भारत से, पूरी दुनिया को, बहुत अपेक्षाएं हैं, भारत का सामर्त है, कि वो टैलेंट और टेक्नोलोजी का समाधान, पूरी दुनिया को दे सकता है, हमारी इस जिम्मेदारी को भी, हमारी एजुकेशन पॉलिसी एड्रेस करती है, राष्ट्रिय शिक्षा नीती में, जो भी समाधान सुझाये गए हैं, उससे फुचरिस्टिक टेक्नोलोजी के प्रती, एक माइंड सेट विक्सित करने की भावना भी है, अब टेक्नोलोजी ने हमें बहुत तेजी से, बहुत अच्छी तरह से, बहुत कम खर्च में, समाज के आखरी छोर पर खड़े स्टूडन तक, पहुंचने का माध्यम दिया है, हमें इसका जादा से जादा उप्योग करना है, इस एजुकेशन पॉलिसी के माध्यम से, टेक्नोलोजी आधारित, बहतर कंटेंट और स्कोर्स के डेवलोप्मेंट में, बहुत मदद मिलेगी, बेजिक कम्प्यूटिंग पर बल हो, कोडिंग पर फोकस हो, या फिर रिसर्ट पर जादा जो, यह सिर्फ एजुकेशन सिस्टीम ही नहीं, बलकि पूरे समाज की एप्रोच को बदलने का माध्यम बन सकता है, वर्चुल लेब, वर्चुल लेब जैसे कंसेप्ट, ऐसे लाखो साथियों तक, बहतर सिक्षा के सपने को ले जाने वाला है, जो पहले से ही सब्जेक्स पढ़ी नहीं पाते थे, जिसमें लेब एक्सपरिमेंट जरूरी हो, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, राष्ट्रिय शिक्षानिती, हमारे देश में रिसर्च और एजुकेशन के गैप को खत्म करने में भी एहम भूमी का निभाने वाली है, साथियों, जब institutions और infrastructure में ये reforms reflect होंगे, तभी राष्ट्रिय शिक्षानिती को अधिक प्रभावी और त्वरीद गती से implement किया जा सकतेगा, आज समय की मांग है, को innovation और adoption की जो values हम समाज में निर्मित करना चाहते हैं, वो खुद हमारे देश के institutions से शुरू होनी चाहिए, और जिसका नेत्र तो आप सब के पास है, जब हम education और विशेश, higher education को empower society के निर्माता की रूप में खड़ा करना चाहते हैं, तो इसके लिए higher education institutions को भी empower करना जरूरी है, और मैं जानता हूं, जैसे ही institutions को empower करने की बात आती है, तो उसके साथ ही एक और शब्द चला आता है, और वो शब्द आप बली बात ही जानते हैं, वो शब्द क्या है, autonomy, autonomy, आप भी जानते हैं कि autonomy को लेकर हमारे यहां दो तरह के मर्द पुरे देश में प्रवर्तमान है, एक कहता है कि सबकुछ सरकानी नियंत्रण से पूरी सक्ति से चलना चाहिए, तो दूसरा कहता है कि सभी समस्थानों को by default autonomy मिलनी चाहिए, पहली एप्रोच में non-government समस्थानों के प्रती mistress दिखता है, तो दूसरी एप्रोच में autonomy को entitlement के रूप में भी treat किया जाता है, good quality education का रास्ता इन दोनों के बीच में से ही निकलता है, दोनों मतों के मद्दे से ही निकलता है, जो समस्थान quality education के लिए ज़्यादा काम करें, उसको ज़्यादा freedom से reward किया जाना चाहिए, इससे quality को encouragement मिलेगा, और सबको grow करने के लिए incentive भी मिलेगा, national education policy, राष्ट्रिय शिक्षानिती आने से पहले, हाल के बर्षों में आपने भी देखा है कि कैसे हमारी सरकार ने अनेकों अनेकों institutions को आटोनोमी देने की पहल की है, मुझे उमीद है, राष्ट्रिय शिक्षानिती का जैसे जैसे विस्तार होगा, शिक्षा संस्थानों को आटोनोमी की प्रक्रिया भी और तेज होगी, साथियों, देश के पुर्वराश्पती, महान वैज्ञानिक, डॉक्टर अपी जे अब्दूल कलाम कहा करते थे, the purpose of education is to make good human beings with skill and expertise. Enlightened human beings can be created by teachers. वाकई, शिक्षा व्यवस्ता में बदलाव, देश को अच्छे स्टूडन्स, अच्छे professionals, और उत्तम नागरित देने का बहुत बड़ा माध्यम, आप सभी हैं, आप सभी teachers ही हैं, professors ही हैं, शिक्षा जगत से जुड़े आप ही लोग इस काम को करते हैं और कर सकते हैं, इसलिए, National Education Policy, राष्ट्रे शिक्षा नीती में, dignity of teachers का भी ज्यान रखा गया है, एक प्रयास ये भी है, कि भारत का जो talent है, वो भारत में ही रहकर आने वाली पीडियों का विकास करें, राष्ट्रिय शिक्षा नीती में, teacher training पर बहुत जोर है, वो अपनी skills लगातार अपडेड करते रहें, इस पर बहुत जोर है, I believe, when a teacher learns a nation leads, साथियों, national education policy, राष्ट्रिय शिक्षा नीती को अमल में लाने के लिए, हम सभी को एक साथ संकल्प बद्धो कर काम करना है, यहां से universities, colleges, school education boards, अलग-अलग states, अलग-अलग stakeholders के साथ, सम्वाद और समनेवाई का नया दोर शुरू होने वाला है, आप सभी साथी, क्योंकि हैर education के सबसे शिर्ष संस्तानों के शिर्ष में है, तो आपकी जिम्मेदारी ज़्यादा है, मेरा आग्रह हैं कि राष्ट्रिय शिक्षानीती पर लगातार webinar करते रहे, discussions करते रहे, नीती के लिए रणनीती बनाईए, रणनीती के लागू करने के लिए roadmap बनाईए, roadmap के साथ timeline जोड़िये, उसको implement करने के लिए resources, human resources, इस सब को जोड़ने की योजना बनाईए, और ये सारा चीज ये नई निती के प्रकाश में आप ही को करना है, राष्ट्रिय शिक्षानीती सिर्फ एक circular नहीं है, राष्ट्रिय शिक्षानीती सिर्फ circular जारी करके, notify करके, implement नहीं हो सकती है, इसके लिए मन बनाना होगा, आप सभी को द्रड इच्छा शक्ती दिखानी होगी, भारत के बरतमान और भविश्य को बनाने के लिए, हमारे इन प्रयासों से, पूरी शताब्दी को एक दिशा मिलने वाली है, और इसमें इस गवरव पुर अध्यायत में जुड़ने के लिए, मैं आपको निवंतरी देता हूँ, इसमें आपका योगदान बहुत आवश्यक है, इस कॉंक्लेव को देख रहें, सुन रहें, प्रत्यक का योगदान आवश्यक है, मुझे विश्वास है इस कॉंक्लिव में राष्टिय शिक्षा निति के इफेक्टिव इंप्लिमेंटेशन को लेकर बहतर सुझाव बहतर समाधान निकल करके आएंगे और मैं विशेश रूप से आज जब मुझे अवसर मिला है तो सार्वजनिक रूप से डॉक्टर कस्तुरी रंगन जी का उनकी पूरी टीम का बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ ये काम छोटा नहीं था बहुत बड़ा काम था बहुत लोगों के सुझाव थे बहुत अपेशाएं थी और फुर्सोप कौमा भी उधर उधर हो जाता तो पतानी क्या हो जाता और इसलिए कस्तुरी रंगंजी और गुनी टीम ने कितनी बारीकी से एक तपश्या की तरह इस काम को किया होगा तब जाकर के संपूरत अब विबादों से मुक्त विश्वास से भरी हुई सपनों को सवारने वाली संकल्प को ताकत देने वाली और सिद्धी में अतूट सद्धा के साथ ये नई शिक्षानिती हमारे सामने आई है मुझे विश्वास है कि देश के भावी पीडी के उजवल भविश के लिए वर्तमान पीडी के सामर्तों को बढ़ाने के लिए ये नई शिक्षानिती बहुत काम आएगी मैं फिर एक बार कि सिक्षा जगत के आप सभी महानुभाव को प्रणाम करते हुए बहुत बहुत शुब कामनाय देता हूं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं कि अगई है भूद बहुत दन्यवाद प्रधान नंतिजी अम आपके बहुत आभारी है